सर खास बात बताइए, इस क्वेश्चन के पीछे इतना क्यों पड़े हो? अब इसके अंदर पिछला जो क्वेश्चन में इनफ्लो निकालना सिखाया मैंने, वो इनफ्लो निकालना सिखाया था जब रेट नहीं गिवन होता। ये इनफ्लो निकालना सीख रहे हैं जब रेट गिवन होगा, और साथ के साथ यहाँ टैक्स का इंप्लीमेशन भी हम देखेंगे, इसलिए सिर्फ मैं बताना चाहता हूँ। क्वेश्चन क्या कहता है, SKD limited planning to initial a new machine costing 15 lakh. इसने सोचा है कि एक नई मशीनरी खरीदेंगे जिसकी कीमत है 15 लाख, विद साल्वेज वैल्यू 1 लाख, और इसका स्क्रैप वैल्यू कितना होने वाला है 1 lakh. After 5 year following information is available in respect of the machinery. कहता है एनुअल प्रोडक्शन जी करेंगे हम 1 लाख यूनिट का, और ईयर 1 टू इंक्रीज बाय, कहता है कि year 1 and increase by 10,000 per annum, हर साल क्या होगा ये दस दस हजार बढ़ाते जाएँगे, ठीक है। Over immediately preceding year production for next 4 year, हर साल में जो भी होगा। सेल्स कहता है सर ये रहने वाला है, वेरिएबल कॉस्ट 10 रुपए है, फिक्स कॉस्ट 7,20,000 है, डेप्रीशिएशन कितने परसेंट है, डेप्रीशिएशन 20%, और यहां रेट देखिए रिटर्न डाउन वैल्यू, यानी रिटर्न डाउन वैल्यू के हिसाब से फिक्स कॉस्ट ज्यादा है, 72 लाख दे दिया। आप उसको मल्टीप्लाई करोगे ना, 1 लाख से करोगे 16 लाख, और फिक्स कॉस्ट 72 लाख है। एक बार चेक करते हैं, शायद कॉपी करने में दिक्कत हुआ हो। आप सबके पास देखो बुक्स में है 72 लाख ही लिखा है, 72 है। फिक्स कॉस्ट को थोड़ा चेंज कर देते हैं, कोई बात नहीं सर, फिक्स कॉस्ट को थोड़ा चेंज कर देते हैं।
फिक्स कॉस्ट काट दिया, फिक्स कॉस्ट कर दिया हमने बीस हजार, ठीक है। फिक्स कॉस्ट क्या कर दिया हमने बीस हजार। और एक और पार्ट ऐड कर रहे हैं सर, यहाँ पे कैपिटल गेन के लिए टैक्स है थर्टी परसेंट, ठीक है। कैपिटल गेन के लिए टैक्स कितना है हमारे थर्टी परसेंट। हमें निकालना है इनफ्लो टोटल कितना होगा और पूरे पाँच साल का निकाल के दिखाना है। पहला क्वेश्चन पूरे पाँच साल का इनफ्लो निकाल के बताओगे आप। दूसरा जीरो ईयर में कितना हमारा आउटफ्लो होगा वो तो पता वैसे ही चल जाता है हमें। हम पूरे पाँच साल का, पहले साल दूसरे साल। इससे पीछे वाले क्वेश्चन जो देखोगे ना आप, तो सर इसमें एक आसान काम था, डेप्रीशिएशन इसमें ना फिक्स था। डेप्रीशिएशन फिक्स होने की वजह से हर साल का इनफ्लो यही था, लेकिन डब्ल्यूडीवी होने की वजह से क्या हमारा डेप्रीशिएशन फिक्स हो सकता है? तो हर साल का इनफ्लो क्या होगा, बदल जाएगा। यानी अब हमें यही वाला काम पाँच बार करना पड़ेगा अगर हमारा डेप्रीशिएशन चेंज हो जाए। बदलेगा या नहीं बदलेगा? समझ में आ रही है बात आपको? क्योंकि डेप्रीशिएशन बदलेगा तो प्रॉफिट बदलेगा, प्रॉफिट बदलेगा तो टैक्स बदलेगा, टैक्स बदलेगा और हर साल का डेप भी बदलेगा। तो ये चीजें हमें कितनी बार करनी पड़ेगी इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग? पाँच बार। तो यहाँ पे सेम चीजें हैं और यहाँ पे एक चीज नहीं, दो चीजों के बारे में बोला गया है। एक साथ के साथ आप देखोगे क्वेश्चन के अंदर तो आपको क्या बोला गया है यहाँ पे कि आपका सेल्स भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे क्या हो गया है यहाँ पे चेंज हो गया है, ठीक है ना। सेल्स भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे चेंज हो गया है सर। चलिए फॉर्मेट पांच साल के लिए बना लेते हैं, बड़े सिंपल तरीके से लेके चलते हैं। मैं चाह रहा हूं कि इसको दूसरे पेज पे करूं, इस पेज पे सिर्फ क्वेश्चन रहने देते हैं, इस पेज पे सिर्फ क्वेश्चन रहने देते हैं सो that आपको अच्छे से दिख पाए। चलिए सर, इसको मैंने कट किया था और इसको हमने बीस हज़ार माना है और जो टैक्स है ना वो तीस परसेंट माना है। अगले पेज पे चलते हैं, करने का क्या तरीका होगा। हमें पाँच साल का डेटा चाहिए।
एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल और ये पाँच साल। क्या बताइए? अभी तो सिर्फ क्वेश्चन करते हैं, पहले अभी क्वेश्चन करते हैं, बस थोड़ा सा रहता है ये। ईयर वन, अब बस पाँच मिनट का काम है इसमें, फिर भी आप बोल रहे हो लेट हो रहे हैं। Year one, two, three, four, five, पाँच मिनट लगने हैं। सबसे पहले पर्टिकुलर, सर सबसे पहले क्या लोगे? सेल्स कितने यूनिट था? यहाँ पे एक लाख यूनिट है, मैं यूनिट भी लिख देता हूँ, ये लो सर, यहाँ एक लाख, one point one lakh, one point two lakh, one point three lakh, one point four lakh, ये सबको समझ में आए हाँ या ना? सही में बताना है। आ गया, दस दस हजार इंक्रीमेंट लग रहा था। अब हम लिख लेते हैं सेलिंग प्राइस, सेलिंग अमाउंट लिख लेते हैं, ठीक है। और सर सेलिंग अमाउंट कितने का है प्राइस हमारा? सिक्सटीन का। तो हमारा जो सेल्स होगा सर क्या होगा, ये सोलह रुपये अगर हर जगह ही रहेगा ना ये तो, क्योंकि हर किसी के लिए सेल्स सोलह है, यूनिट बढ़ गया तो क्या रेट नहीं घटाया हमने। तो अगर मल्टीप्लाई करते हैं इन सब के बीच में क्या है सर? अच्छा सोलह लाख है, कोई बात नहीं, ओहो चलिए सोलह आप मल्टीप्लाई करते जाइए, हर बच्चा एक एक साल का निकाले ताकि जल्दी हो जाए, बस मैं लिखता जाऊँ। पहले वाले का मैंने लिख दिया सत्रह लाख साठ हजार, उन्नीस लाख बीस हजार, बीस लाख अस्सी हजार, बाईस लाख चालीस हजार। समझ में आया? इसमें माइनस क्या करोगे सर? वीसी। सर वीसी का रेट क्वेश्चन में है क्या? देखिए सर बिल्कुल वीसी दस रुपए। अब तो देखो वीसी कितना आसान दे दिया, तो वीसी दस रुपए है तो दस लाख, ग्यारह लाख, बारह लाख, तेरह लाख, चौदह लाख। वीसी के बाद हम क्या माइनस कर दें यहाँ पे? एफसी। सर एफसी कितने हैं? मैंने हर जगह पे बोला सर आप सिंपल सा एक काम करो, बीस हजार रुपये मान लो, और वहाँ क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है उसको करेक्ट कर लेंगे बाद में, ठीक है। सॉल्यूशन में बीस के हिसाब से ही मैं कर रखा है मैंने, थोड़ा मिस्टेक हो गया वहाँ पे, सात एक्स्ट्रा लग गया बस। अब सर माइनस क्या करें और सबसे main point depreciation. Sir depreciation हमारे पास एसेट्स की वैल्यू देखते हैं। सर एसेट्स था हमारा पंद्रह लाख का, और जब परसेंटेज दे रखा हो तो स्क्रैप स्क्रैप का कोई काम नहीं है। मशीनरी है पंद्रह लाख का, पंद्रह लाख में फर्स्ट ईयर में लगेगा डेप। रेट क्या था हमारा सर? रेट देखिए यहाँ पे दे रखा है बीस परसेंट, तो पहले साल का डेप होगा तीन लाख, बचा कितना? बारह लाख। फिर से लगेगा डेप सेकेंड ईयर में बारह लाख पे थ्री
बारह लाख बीस में
दो चालीस, टू फोर्टी। याद आ रहा है कुछ? माइनस करेंगे तो क्या बचेगा? दस लाख
नौ लाख साठ
नौ साठ, नाइन सिक्सटी,
एक लाख बानवे हज़ार।
नाइन सिक्सटी।
एक लाख बानवे
फिर माइनस डेप करेंगे, ये कौन से साल का है सर? ये है पहले साल का, ये है दूसरे साल का, ये है तीसरे। फिर से बीस परसेंट क्या आएगा? वन नाइन्टी टू बताया, बीस परसेंट, सात लाख सिक्सटी, सही से बताना। फिर डेप नंबर फोर बता, एक तिरपन, फिर माइनस करेंगे, फिर आएगा डेप कितना बचा? देखो कैलकुलेटर पे जब डब्ल्यू डी बी होना तो निकालना बड़ा आसान है। देखो पंद्रह लाख बीस परसेंट और बीस परसेंट माइनस, फिर से बीस परसेंट माइनस, फिर से बीस परसेंट माइनस, सात अड़सठ पे फिर से बीस परसेंट माइनस का इक्वल टू, ये आ गया हमारा इकसठ। फिर से डेप लगेगा, फिर से बीस परसेंट और माइनस फोर्टी नाइन। सर हर साल का डेप, इसका डेप है सर तीन लाख, इसका डेप है सर टू पॉइंट फोर लाख, इसका डेप है वन नाइन्टी टू, जैसे जैसे आ रहा है अमाउंट लिखते जा रहा हूँ। इसका डेप है हमारा वन फिफ्टी थ्री और इसका आ गया हमारा one double two eight eight zero. अब ये जब करेंगे तब निकल पाएगा हमारा ईबीआईटी या प्रॉफिट कह लूं मैं। माइनस करिए, ये देखिए ऊपर वाला जो पोर्शन है ना, ये इसको माइनस करने में काउंट नहीं करना है, सिर्फ ये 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 माइनस होगा, ठीक है।
दो अस्सी आया पहले का।
पहले का क्या आया? टू एट्टी बताया आपने। बताइए फटाफट सभी।
चार लाख। दूसरे का चार लाख।
ठीक है ना, हमने निकाला है। छः साल हो गया ना, छः साल।
बताइए फिर से क्या आ गया इसका,
चार लाख
कितने? चार लाख। इसका आप भी कैलकुलेट करके बताइए जो बच्चे लाइव क्लास में, बताओ भाई, एक एक का कोई कर लो, कोई पांचवा पकड़ लो।
छः लाख छः हज़ार चार सौ।
छह लाख, छह लाख छह हजार चार सौ। अगला बताइए कितने?
Six nine seven one two zero.
Six nine one two. Sir ये आ गया हमारा ये, इसके ऊपर क्या लगाना है? टैक्स रेट मैंने बोला था, टैक्स है हमारा कितने परसेंट? तीस परसेंट है ना टैक्स, तो टैक्स बताइए इस पे। भाई कुछ बच्चे ना बैग वैग पैक करके एकदम तैयारी में बैठे हैं, तो पैक करने से क्या होता है, जाओगे तभी ना जब छुट्टी होगी आपके, जब आपका क्वेश्चन कंप्लीट होगा।
एक लाख बीस।
बताइए क्या आया माइनस इसका? एक। कोई बच्चा माइनस करके भी तैयार रखिए, लिखिए, क्योंकि बुक के अंदर कुछ बच्चों के पास टेन ईयर हो सकता है, उसके अंदर मैंने सॉल्यूशन अब बदल दिया, मैंने यहाँ पूरा क्वेश्चन ही बदल दिया है। कितने?
एक इक्यासी नौ सौ बीस।
एक इक्यासी। अगले में बताइए दो, अब माइनस कर दीजिए। आपने गलती कर दी ना, एक बच्चा ऐसे करता थर्टी परसेंट और माइनस करके साथ के साथ बता देता, दोनों ही बता देते साथ के साथ। दो का तो मैंने ही निकाल लिया।
चार चौबीस चार सौ अस्सी।
किसका है चार चौबीस?
छः छः लाख
ईयर, ईयर बताओ क्या है? चार सौ बीस, चार सौ, क्या बोल रहा है ये? चार लाख, चार लाख सतासी हजार नौ सौ चौरासी। अब सर बाद में क्या करना है हमें, इसमें ऐड कर देना है डेप्रीशिएशन। चलिए फटाफट ऐड करिए। कितना है पहले का डेप्रीशिएशन? दस लाख है, तीन लाख, फिर टू फोर्टी, या ऐड कर करके लिख लीजिए, बताना है आपको। वन नाइन्टी, वन फिफ्टी, इसके बाद भाई जल्दी जल्दी बता दीजिए। पहले का आ गया चार लाख, और दूसरे का भी बताइए ऐसे फटाफट, मुझे ही करना पड़ेगा। तीसरे का क्या है? वन सिक्स थ्री, चौथे का सत्तावन अस्सी, पांचवे फिफ्थ का आठ सौ।
लाख समथिंग
सर ये आ गया। अरे यार फिफ्थ भी गलत है, ये एक थर्ड गलत है। जो बच्चे लाइव में हो तो कुछ बोल ही नहीं रहे। एक मिनट एक मिनट, यहाँ क्या लिखना है? ये डेप्रिसिएशन ठीक था ना,
थ्री जीरो थ्री जीरो तीन बार जीरो पाँच लाख सैंतालीस हजार।
इसमें ये ठीक है, पांचवा सब ठीक है, सब ठीक ठाक। भाई जो लाइव क्लास में बच्चे हैं वो भी बोल दो सब ठीक ठाक। पहले बताइए, अभी मेन काम बाकी है हमारा, लास्ट ईयर का भी इनफ्लो निकालना है सर। ये जिम्मेदारी मैं आपको दे रहा हूं अभी, घर के लिए नहीं, घर से तो बहुत कुछ करते हो आप, घर से तो पूरी किताब खत्म कर लेते हो।
सत्रह।
सोलह सात सौ
ये आपने बारह लाख लिख दिया
क्या
बारह
एक जीरो कम। अब बताइए मुझे कि इनफ्लो क्या होगा। पहले साल का मैंने बता दिया, दूसरे साल का भी मैंने बता दिया सर, तीसरे साल का भी बता दिया। देखो पहले साल का इनफ्लो है सर 496, दूसरे साल का 520, तीसरे का 547, 600, तीसरे का 578, 880, चौथे का, पांचवे का तो ये है, लेकिन इसमें सरप्लस और भी होना है। क्यों होना है सरप्लस में? आप देखिए लास्ट ईयर के अंदर हमें स्क्रैप भी मिला है। कितने का स्क्रैप मिला है? एक लाख रुपए का आपको स्क्रैप मिला है ये, प्लस आपका टैक्स कैपिटल गेन भी इंप्लीमेशन दिखाना है। कैपिटल गेन मैंने बोल दिया आप दिखाओ, तो अगर आपका जब तक कैपिटल गेन क्वेश्चन में ना बोला जाए ना दिखाओ, तब तक अपनी मर्जी से नहीं करना, हर क्वेश्चन पे कैपिटल गेन नहीं लगाना, इस बात का ध्यान रखना। तो आपको बोल दिया गया यहाँ पे कि सर टैक्स रेट कितना है, थर्टी परसेंट कैपिटल गेन दिखाओ। अब मेरा बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि यहाँ पे जो हमारा फिफ्थ ईयर है ना, फिफ्थ ईयर में इसके साथ और कितना टर्मिनल इनफ्लो होगा, देखते हैं। अगर आपको पिछली बातें समझ में आई है तो आप फटाफट बता पाओगे, देख के बिल्कुल भी किसी को कुछ नहीं बताना। सिक्स वन टू एट, हाँ साक्षी ने बताया है छः सौ बारह आठ सौ चौंसठ, ये छः सौ दस की जगह पे बारह होगा क्या? कौन बताएगा फिफ्थ ईयर में इनफ्लो? अगर गलत बताया एक क्वेश्चन और कराऊंगा फिर। नहीं, सिर्फ फिफ्थ ईयर का इनफ्लो बता दो एक, इसको अलग से पहले अलग वाला बताओ फिर जोड़ के बताएंगे। हाँ अरे क्वेश्चन क्या करोगे देख के? एक सत्रह चार सौ छप्पन। चलिए मैं बताता हूं, ध्यान से देखिएगा सर। टर्मिनल से, टर्मिनल से जो हमारा इनफ्लो हुआ है स्क्रैप की वजह से सर एक लाख रुपए कमाई हुई है हमने, इसका मतलब एक का बेच दिया है, यही है ना इसका मतलब। जबकि इस एसेट्स की वैल्यू जो है वो तो एक लाख नहीं है, उस एसेट्स की वैल्यू कितनी है? चार लाख इक्यानवे हजार पांच सौ बीस। तो कहने का मतलब है सर चार लाख इक्यानवे हजार पांच सौ बीस रुपए वाले एसेट्स को आपने एक लाख में बेचा, यही तो है। तो सर यहां पे लॉस भी हुआ, उस लॉस के फैक्टर को कंसीडर करें या ना करें? करेंगे। तो यहां लॉस हुआ है सर, लॉस कितना हुआ? चार लाख इक्यानवे हजार पांच सौ बीस रुपए के एसेट्स को हमने अगर एक लाख में सोल्ड किया तो लॉस हो गया तीन लाख इक्यानवे हजार पांच सौ बीस। इस लॉस पे हमारा प्लस हो जाएगा टैक्स सेविंग कितने परसेंट सर? तीस। तो इसके ऊपर तीस परसेंट और निकालिए, एक सत्रह चार सौ छप्पन, ये हो गया हमारा बेनिफिट। और अब टोटल हो गया दो लाख सत्रह हजार चार सौ छप्पन रुपए, दो लाख सत्रह हजार चार सौ छप्पन। तो अगर मैं आपसे फिफ्थ ईयर का इनफ्लो पूछूं तो सर फिफ्थ ईयर का इनफ्लो होगा six one zero eight six four plus two one seven four five, ये यानी जो भी जोड़ के आ जाए।
Six one zero
तो हाँ आठ लाख अट्ठाईस हजार तीन सौ बीस बता रहे हैं। तो अभी तक सर हमने जो सीखा है सिर्फ और सिर्फ यही सीखा है, दो तरीके के क्वेश्चन किए हैं देखो अभी हमने। एक तो अगर इनकम कांस्टेंट रहे तो उसका इनफ्लो निकालना सीखा है। एक बार हमारा हर साल का इनकम बदल जाए तो हर साल का इनकम कैसे निकाले, उसमें अगर दस साल होता है ना तो मुझे दस टेबल बनाना पड़ता, दूसरा कोई शॉर्टकट इसका नहीं है, ठीक है ना। आउटफ्लो की बात करें, ये क्वेश्चन पंद्रह नंबर का फिक्स आना ही आना है, कोई चैप्टर आए चाहे ना आए, पंद्रह नंबर का ये प्रीमियम चैप्टर है आपके बुक का, पंद्रह का आएगा ही आएगा।